नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहिबुल, मेरा channel MI Electronic Idea। So दोस्तों, आज हम इस सर्किट बोर्ड को Unboxing करेंगे। ये देखिए, बाईस तिरासी board and BT remote three six बाईस सौ तिरासी I C audio board with thirty. इसमें देखिए जो सर्किट बोर्ड है बाईस तिरासी का, वो सर्किट बोर्ड है और बीटी मतलब ब्लूटूथ और रिमोट, ये दोनों है। तो इसको मैंने फर्स्ट टाइम से ओपन किया है, तो इसको देखिए अंदर क्या क्या चीज़ मिला है मेरे को। इसमें देखिए एक ब्लूटूथ सर्किट और एक देखिए रिमोट कंट्रोलर। और इस बॉक्स में देखिए क्या मिला है मेरे को, ये CD 6283 का जो सर्किट बोर्ड है, ये बोर्ड। तो इसमें थोड़ा सा अलग टाइप का एक सामान दे दिया है। देखिए इसमें ये बाईस सौ तिरासी का सर्क आईसी है और ये दोनों देखिए इस साइड में वोल्टेज रेगुलेटर, ये दोनों वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है। तो CD 6283 में हम लोग एक वोल्टेज रेगुलेटर से ही चलाया है, तो इसमें दो वोल्टेज रेगुलेटर लगा दिया है। तो क्यों इस ये दो रेगुलेटर से क्या काम हो सकता है, आज उसको बात करेंगे। तो चलिए,
इलेक्ट्रॉनिक वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें। मेरे चैनल का नया वीडियो आएगा तो आपको साथ ही साथ नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
सो दोस्तों देखिए, इस सर्किट बोर्ड में मेरे को तीन चार एक्स्ट्रा सामान मिला है। ये देखिए जो वोल्टेज रेगुलेटर है, ये दो वोल्टेज रेगुलेटर लगा दिया है और देखिए ये दो फ्यूज़ एक्स्ट्रा करके लगा दिया है। और ये वोल्टेज रेगुलेटर दोनों ये सर्किट बोर्ड में ही सेटिंग करने के लिए जगह भी दिया हुआ है देखिए। और देखिए ये जो फ्यूज़ रजिस्टर है, ये फ्यूज़ रजिस्टर दो फ्यूज़ रजिस्टर लगा दिया है, एक एसी कनेक्शन के लिए और एक डीसी कनेक्शन के लिए। एसी कनेक्शन वाला जो हम लोग 12 वोल्ट की एसी कनेक्शन इन करेंगे उसके लिए एक फ्यूज़ रेजिस्टेंस लगा दिया है। और जो 5 वोल्ट इस सर्किट बोर्ड से आउट होगा ब्लूटूथ सर्किट के लिए, उसके लिए 5 वोल्ट के लिए एक फ्यूज़ रेजिस्टेंस लगा दिया है। तो ये फ्यूज़ रजिस्टर दोनों सेफ्टी के लिए लगा दिया है और दो वोल्टेज रेगुलेटर लगा दिया है। तो इसको टेस्टिंग करूँगी, दो वोल्टेज रेगुलेटर में कौन सा में 5 वोल्ट निकलता है और कौन सा में 10 वोल्ट के आसपास निकलता है, उसको टेस्टिंग करूँगी। तो चलिए इसको ट्रांसफार्मर से, एक जीरो बारह का ट्रांसफार्मर से टेस्टिंग करता हूँ।
ये देखिए, ये जो जीरो बारह का ट्रांसफार्मर है, इससे टेस्टिंग करूँगी। सो देखिए दोस्तों, ये जो ट्रांसफार्मर की आउटपुट पॉइंट है बारह जीरो जो जीरो बारह का है, वन एम्पियर का ट्रांसफार्मर है। तो इसको हम इस सर्किट बोर्ड को देखिए, एक बड़ा सा एक रजिस्टर दिया हुआ है, इसका इनपुट पॉइंट में कनेक्शन कर दूंगी। ये देखिए, ये साइड में खाली पड़ा है तो इस साइड में कनेक्शन कर दूंगी। इस साइड से ऐसे घूम के ये डायोड में इन हो जाएगा। तो इस साइड में एक पॉइंट कनेक्शन कर देता हूँ। तो एक पॉइंट कनेक्शन कर दिया है देखिए दोस्तों। और एक दूसरा पॉइंट है हमारा, ये पॉइंट कनेक्शन करूँगी। देखिए ये जो दूसरा दो डायोड की पॉइंट से ये एक वायर कनेक्शन करना हो गया और दो डायोड की पॉइंट से एक वायर कनेक्शन करना है। देखिए दोस्तों, और एक पॉइंट ये जो सिंगल डायोड है इस पॉइंट में कनेक्शन कर दूंगी। देखिए इस डायोड का आगे ये दोनों मिलाकर एक प्लस पॉइंट का डायोड से प्लस पॉइंट से कनेक्शन कर दिया है। इसमें कोई प्लस माइनस नहीं रहता है। एक पॉइंट ये दो डायोड का सामने कर दिया और एक पॉइंट ये दो डायोड का सामने कर दूंगी। तो देखिए ये पॉइंट में खाली पड़ा है तो इसमें कनेक्शन कर दूंगी एक दूसरा पॉइंट। सो देखिए दोस्तों, ये दोनों पॉइंट का कनेक्शन करना हो गया है। अभी इसको एसी कनेक्शन ऑन करके टेस्टिंग करता हूँ। ये दो डायोड, दो वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है, ये दोनों में कितना कितना वोल्टेज मिल रहा है। सो देखिए दोस्तों, इस मल्टीमीटर से टेस्टिंग करूँगी। इसको डीसी कनेक्शन सेट कर लेता हूँ। सेट कर लिया है। अभी देखिए दोस्तों, इसका जो आउटपुट वोल्टेज है उसको टेस्टिंग करता हूँ। जो दो वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है उससे। दोस्तों देखिए, इसमें जो दो रजिस्टर दिया हुआ है, ये बड़ा वाला रजिस्टर ख़राब निकला है। तो मेरे को फर्स्ट टाइम ही डाउट हुआ था, ये जो सर्किट बोर्ड है दो तीन इसमें सोल्डरिंग किया हुआ है ऐसे लगता है। देखिए दोस्त Unboxing करके इसको कनेक्शन किया हुआ है ऐसे लगता है, देखिए सेकेंड हैंड सेकेंड हैंड लगता है। तो हम लोग इस जो फ्यूज़ रजिस्टर लगा हुआ है इसको यूज़ नहीं करूँगी, इसको खोल देता हूँ। सो देखिए दोस्तों, इसका जो कनेक्शन है वो फ्यूज़ रजिस्टर सोर के लगा दिया है, अभी नॉर्मल सा कनेक्शन है। तो इसको टेस्टिंग कर लेता हूँ। सो दोस्तों देखिए अभी ठीक लग रहा है। देखिए दोस्तों, एक वोल्टेज रेगुलेटर में कितना वोल्टेज मिल रहा है हमारे को, इसमें दस मिल रहा है। और दूसरा वोल्टेज रेगुलेटर में चेक करता हूँ, देखिए इसमें तीन मिल रहा है, मतलब दस से वो बारह तक चलेगा और जो तीन मिल रहा है तीन से पाँच तक चलेगा। तो इसका जो कनेक्शन है दूसरी वीडियो में करूँगी, पूरी कंप्लीट वायरिंग कैसे करता है, इसको साउंड क्वालिटी किस टाइप से होता है, कितना साउंड अच्छा होता है या बुरा होता है, उसको टेस्टिंग करके दिखाऊंगी। अगली वीडियो ज़रूर देखिए। तो आज की वीडियो इतना ही है, थैंक यू.